हेलो एवरीवन, बेटा जैसा कि नीट का एग्जाम आपका 12 सितंबर को कंप्लीट हो गया और लगभग बहुत सारे बच्चों ने अपनी आंसर की डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से मिलाकर अपने मार्क्स देख लिए कितने बन रहे हैं। उसके बाद उनका नेक्स्ट स्टेप जो बन गया है वो ये रह गया कि मुझे इस मार्क्स में कॉलेज मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है, या क्या ट्रेंड रहा लास्ट ईयर का, ऐसा वो जानना चाह रहे हैं। तो एक वर्ड जो मेरे आसपास कल से घूम रहा है वो है यार cut off, safe score, ये सब क्या होने वाला है, तो उसको एक बार जरा थोड़ा सा देख लेते हैं और एक, एक साइंटिफिक अप्रोच से देखते हैं। और प्लीज इसको, अ, समझने की कोशिश करना कि आप पूछ क्या रहे हो और आपको क्या समझना है, कि क्या पता होना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं एक शॉर्ट वीडियो में इसको सारी बातों को समझने वाले हैं हम लोग। तो देखिए हम लोग क्या इस पे बात कर सकते हैं। सबसे पहले cut off का मीनिंग क्या है। देखो मैं जब cut off को समझता हूं तो cut off एग्जैक्टली क्या होती है। cut off वो होती है कि जिसपे आपको कॉलेज मिल सकता है। एक्चुअल में क्या होता है, cut off दो तरीके की है। एक है वर्चुअल। वर्चुअल वो है जो, जो एनटीए ने रिलीज करी है, जिसपे वो ये मानते हैं कि स्टूडेंट नीट क्वालिफाई हो गया। जैसे लास्ट ईयर 2020 में हमारे पास 147 मार्क्स में माना जा रहा था नीट क्वालिफाई हो गया, पर नीट क्वालिफाई होने का मतलब नहीं है कि आपको कॉलेज अलॉट होगा। तो cut off का रियल मीनिंग जो है मेरे पास, जिसे मैं रियल cut off कहता हूं, रियल cut off तो वो होती है कि एक मिनिमम मार्क्स जिसपे आपको कॉलेज अलॉट होगा। मिनिमम मार्क्स जब कॉलेज अलॉट होगा तो उसे हम cut off बोलते हैं। अब यही आप जानना चाहते हैं। नॉर्मली ये आपको इससे फर्क नहीं पड़ रहा है कि आप नीट क्वालिफाई हुए नहीं हुए। ऐसे तो अराउंड 17 लाख या 15 लाख में से 7 लाख बच्चे क्वालिफाई हो जाएंगे, पर किस पे आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, क्योंकि मोस्टली बच्चे गवर्नमेंट कॉलेज के लिए एस्पायर करते हैं। तो गवर्नमेंट कॉलेज किस पे मिलेगा उसे हम क्या बोलते हैं, रियल cut off बोलते हैं। तो मिनिमम मार्क्स जिसपे गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है, मिनिमम मार्क्स जिसपे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा ना, गवर्नमेंट कॉलेज आपको अलॉट होगा, उसे आप cut off कहते हैं। कुछ कहेंगे सर पढ़ा रहे हो, नहीं पढ़ा नहीं रहा हूं, प्रॉपर वे में बता रहा हूं अगर आपको रियल चीज समझनी है तो। अब अगला सवाल हमारे पास ये बन जाता है कि जो बच्चे कई बार गड़बड़ करते हैं उनको ये समझ नहीं आता कि cut off डिपेंड किस पे करती है। cut off डिपेंड करती है मार्क्स पे कि रैंक पे। मान लो मैं आपसे पूछता हूं कि आपके मार्क्स सात छह सौ पचास आ रहे हैं, तो क्या आपको आपकी रैंक पता है? तो आप कहोगे सर रैंक तो नहीं पता अभी, मैं तो एक्सपेक्टेड मार्क्स हैं ये जो हमने की से मिला है। तो cut off रैंक और मार्क्स पे किस पे डिपेंड करती है? रियल में cut off रैंक पे डिपेंड करती है कि किस रैंक पे कॉलेज अलॉट होता है। तो कभी भी मार्क्स पे कॉलेज अलॉट होता ही नहीं है बेटा। cut off जो होगी वो रैंक पे डिपेंड करेगी। तो अगर रैंक पे डिपेंड कर रही है तो अभी आपको किसी को कुछ नहीं पता कि क्या रैंक आने वाली है, तो आप कॉलेज कैसे मिलेगा ये आप कैसे सोच सकते हो ना, ये तो सोच ही नहीं सकते क्योंकि आपको तो रैंक ही नहीं पता, अभी रिजल्ट नहीं आया है। तो ये फिर हम कैसे सोच रहे हैं कि ये कॉलेज मिल जाएगा, ये हो जाएगा। तो इसका मतलब हम पीछे ट्रेंड पे जा रहे हैं कि पीछे कौन सा ट्रेंड रहने वाला उस पर हम लोग बात कर रहे हैं। तो ये क्लियर हो जाना चाहिए कि cut off जो है वो मार्क्स पे डिपेंड नहीं करती, रैंक पे डिपेंड करती है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि सेम मार्क्स पर बहुत रैंक होती है। हो सकता है जिसके 626 मार्क्स हो उसकी 9000 रैंक हो, तो 627 वाले की हो सकता है 12000 रैंक हो। तो एक एक मार्क्स पे कई कई हजार रैंक वेरी कर जाती है। तो ये चीज आपको समझनी है कि cut off रैंक बेस होती है, ना कि मार्क्स बेस होती है। तो पहली चीज ये कि अब आप अपने मार्क्स से अगर अपनी रैंक प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं तभी आप सही डायरेक्शन में सोच रहे हैं। अब आप ये कैसे प्रिडिक्ट करेंगे, क्योंकि हर साल पेपर का लेवल अलग आता है, इसीलिए अब, अब आपके दिमाग में सवाल ये आ रहा है कि इस साल क्या हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, रैंक सेम मार्क्स पर सेम आने वाली है, वैसी ही आने वाली है, cut off डिक्रीज करेगी। cut off डिक्रीज करने का मतलब होता है क्या कम मार्क्स में आपको कॉलेज मिल सकता है। देखो भाई, सब हर बच्चा ये चाहता है कि cut off वहां आ जाए जहां मेरे नंबर आए, ठीक है, और मैं भी चाहूंगा आप सबके लिए, पर बेटा ऐसा पॉसिबल होता नहीं है क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स कम है, नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स ज्यादा है, तो डेफिनेटली cut off को लेके एक ट्रेंड क्या है उस पर डिस्कस करते हैं। देखो, अगर मेरे से आप पूछोगे या मैं अगर कंपेयर करूं, मैं अगर आप एक को कंपैरिजन दूं, फर्स्ट टाइम cut off सबसे तेजी से बढ़ी थी 2017 में, 2017 में, जहां बहुत हाई मार्क्स पे भी रैंक काफी ऊपर चली गई थी। उसके बाद 18 में डिक्लाइन आया था, इसलिए अगर आप देखोगे 18 का जो टॉपर का मार्क्स है वो 700 नहीं आया। क्लियर होगी बात। 19 में भी ठीक थी cut off, 20 में तो अचानक से 720 भी आ गया, तो 19 में मतलब 701 पर टॉपर था मान लो, ठीक है, 20 में तो 720 में ही टॉपर आ गया। तो अब अगर मैं लास्ट ईयर से कंपेयर करूं तो मुझे ऐसा लगता है या मैक्सिमम लोगों को लग रहा है डिक्रीज करेगी, है ना, और आपका तो ये फेवरेट वर्ड है डिक्रीज करना चाहिए, ये सबको ही लग रहा है डिक्रीज करना चाहिए, है ना, तो ये तो लग ही रहा है, तो मैं ठीक है डिक्रीज करेगी, पर मैं कुछ रीजन दे पा रहा हूं क्या डिक्रीज करने का। मैं आपको कुछ रीजन दे रहा हूं कि डिक्रीज क्यों करेगी, उसका एक रीजन जो मैं सोच पा रहा हूं या सभी लोग सोच पा रहे हैं जितने भी टीचर्स हैं, क्योंकि हम लोग बेटा बच्चों से बात करके ही सोच पाते हैं। पहला रीजन ये हो सकता है कि फिजिक्स का पेपर जो बताया बच्चों ने वो थोड़ा सा लेंदी या उनको टफ लगा, है ना, उनको टफ लगा फिजिक्स का पेपर, है ना, कुछ बच्चों का छूटा भी है। दूसरा क्या हुआ, इस बार 200 क्वेश्चंस थे, 200 क्वेश्चंस थे जो बच्चों ने पढ़े होंगे, तो इस वजह से उनको पेपर थोड़ा सा लेंदी भी लगा, है ना, पेपर लेंथ वाइज लगा, 200 क्वेश्चन 180 मिनट मतलब आपको 3 घंटे में करने थे, पेपर उनको आपको लेंदी लगा। तीसरा मैं जो मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूं ये है कि कुछ गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में हर साल सीट बढ़ती है, जैसे कि एम्स, गोरखपुर, रायबरेली में इस साल भी सीट्स बढ़ रही हैं, और जैसे कानपुर में है आपके पास जेएसवीएम मेडिकल कॉलेज, जो जेएसवीएम है जो, उसमें भी सीट्स बढ़ रही है। आरएमएल वगैरह कुछ कॉलेजेस हैं दिल्ली में, उसमें सीट्स मतलब कुछ सीट्स बढ़ रही हैं, तो सीट्स इंक्रीज होती है, ठीक है, सीट्स कुछ इंक्रीज हो रही है, पर ये बहुत ज्यादा इंक्रीज नहीं होती। जैसे मान लो 50 की 100 हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा कि 50 की 5000 हो जाएगी, ऐसा नहीं होता।
तो ये कुछ रीजन है कि cut off डिक्रीज क्यों हो रही है, मतलब क्या मतलब हम सोच सकते हैं ये कारण हो सकता है cut off डिक्रीज होने का। अच्छा, अगर मैं एक तरफ ये सोचूं क्या बढ़ भी सकती है, ऐसा कोई रीजन मैं आपको दे सकता हूं। मान लो अगर मैं कहूं कि बढ़ने के क्या रीजन हो सकते हैं, एक रीजन ये हो सकता है बेटा टाइम, टाइम काफी मिल गया। आपका एग्जाम अनाउंस था अगस्त में, है ना, पहले मई में होता था, अगस्त में अनाउंस था, और जो ट्वेल्थ के बच्चे होते हैं उनको भी सफिशिएंट टाइम मिल गया, तो टाइम मिल गया बच्चों को काफी, एक ये रीजन हो सकता है। दूसरा, इंटरनल चॉइस भी तो मिल गई भाई, अब आपको तो सारे क्वेश्चन नहीं कर रहे ना, एक इंटरनल चॉइस मिल गई। और दूसरा बेटा एक जनरल ट्रेंड है, cut off हमेशा बढ़ती है, तो एक जनरल ट्रेंड जो मैं बोल रहा हूं वो ये है कि cut off को बढ़ना ही है ना, ये है। पर अगर मैं इनको आपस में प्लस माइनस करूं तो घटता हुआ ज्यादा दिख रहा है, क्योंकि पेपर टफ था। असल में क्या होता है, जिस भी साल फिजिक्स टफ आती है बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत फील होती है, और उस साल क्या होता है क्वेश्चन दो ही चार टफ होते हैं पर पैनिक कर जाता है बच्चा, उस वजह से एग्जाम में उनका दिमाग चलना बंद हो जाता है, ये कान गर्म हो जाते हैं। ऐसा उन बच्चों के साथ होता है, मुझे बताना जरूर कि किस किस के कान गर्म थे, उसे पता ही नहीं चला तीन घंटे कब निकल गए। ऐसा बच्चे बताते हैं यार पता ही नहीं चला कब बैठे, कब तीन घंटे निकल गए। ठीक है, क्लियर। और ओएमआर फिल करने का भी प्रेशर रहता है। ठीक है, अब आगे जो आपके दिमाग में लास्ट चीज है, safe score. क्या safe score होने वाला है? ठीक है, what is safe score? Safe score का मतलब इतने के आसपास रहेगा तो मुझे मिल जाएगा। अगर मैं कहूं लास्ट ईयर 2020 जब cut off बढ़ी हुई थी तो बहुत सारे बच्चों से बात करके पता चला 615 से 620 के आसपास उन्हें कॉलेज मिले। कुछ को 600 भी मिले होंगे कैटेगरीज के अंदर, पर 615 620 चौथा मैं मान रहा हूं मिनिमम है, हो सकता है कुछ को 622 पे भी ना मिला हो, पर मैं एक जनरल ट्रेंड बता रहा हूं कि 615 620 लास्ट ईयर था। लास्ट ईयर मतलब एक कॉलेज अलॉट करने का safe score, safe score होता है कि हाँ इस पे मिल गया होगा, हो सकता है इसके ऊपर ही मिला हो। जैसे मैं अगर आपको बताऊं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको 626 पे भी लास्ट में जाकर मिला है ना, ऐसा है। अब जब अब ये चीज है, अब यहां पर 2021 में अगर मैं आपको कहूं कि safe score क्या रहना चाहिए, तो मैं मतलब 600 थोड़ा सा आपके तरफ बात कर लेता हूं, 605 से 610 रखना चाह रहा हूं एक्चुअल में, है ना। अब यहां पर 605 से 610 का ये मतलब नहीं है कि एग्जैक्टली मैं predict, this, these all are predictions, ये सिर्फ प्रेडिक्शंस है, इस पे 100% बिलीव तो आपको भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब रैंक आएगी उसमें बहुत सारे फैक्टर्स मैटर करते हैं। उसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो मैटर करता है, जब हम बच्चों से बात करते हैं तो मुझे किस रेंज में सबसे ज्यादा बच्चे मिल रहे हैं। एक्चुअल में मुझे जो सबसे ज्यादा बच्चे मिल रहे हैं वो 600 से लेकर या 590 से लेकर 640 के बीच की रेंज के सबसे ज्यादा बच्चे मिल रहे हैं जिनके मार्क्स आए हैं। तो ये एक अलार्मिंग बात होती है, मतलब ये फिर उसी के आसपास ये सेट हो जाता है, क्योंकि एक एक नंबर पे फिर एक एक हजार बच्चा क्रॉस होता है। तो अभी ये मतलब मेरे हिसाब से safe score है, मेरे हिसाब से, आप मेरी बात से हो सकता है बिल्कुल एग्री ना करें, अगर आपके 600 हैं तो काउंसलिंग भी करें और प्रॉपर तरीके से थोड़ा सा अवेयर रहें। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, सीएमसी वेल्लोर आपका जो कॉलेज है उसमें बेटा काउंसलिंग बड़े आ, मतलब इस तरीके से होती है कई बार बच्चों को पता ही नहीं चलता। तो आपका अवेयर रहना बहुत जरूरी है। आपकी स्टेट की काउंसलिंग आपको प्रॉपर वे में करनी है। और मैं मेरी तरफ से बिल्कुल शुभकामनाएं कि सबको कॉलेज मिले, बस ये आपकी कंफ्यूजन दूर करने का। पहला, कट ऑफ मार्क्स पे डिपेंड नहीं करती, रैंक पे डिपेंड करती है। रैंक अभी आई नहीं है, हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो लास्ट ईयर के ट्रेंड को हिसाब में लेकर ये प्रिडिक्शन है, सिर्फ इतनी सी बात है। तो इसीलिए जिन बच्चों के कम मार्क्स लग रहे हैं, जिनको लग रहा है उनके 580 है, अगर वो दोबारा ट्राई करना चाहते हो तो पभी से पढ़ना शुरू कर दो, या उनको मतलब ऐसा लगता है कि चमत्कार होगा, बेटा अब उस चीज के लिए मत पढ़ा करो, अब आपको मार्क्स पता चले, अपना देखो क्या करना होता है, ठीक है। ये चीज मैं एकदम सजेशन करता हूं। जिसके 590 है काउंसलिंग करो, 580 है काउंसलिंग करो, और साथ के साथ अपने आप को पॉजिटिव फ्रेम से देखो आगे क्या करना है। साथ के साथ जिसके 630 है, 640 है, थोड़ा safe scroe में है, वो भी देखो क्या करना है। तो मतलब मेन चीज क्या है, wait for the result, wait for the counselling, properly counselling करेंगे, क्या जाएगा नहीं पता, अभी रैंक आने दो तभी सब कुछ क्लियर होता है। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक बेटा, प्रॉपरली पढ़ाई करिए, अगर समय है आपके पास पढ़ना चाहते हो तो पढ़ाई करिए। तब तक बेटा थैंक यू सो मच, ठीक है। और हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, हो सकता है मैं कुछ काउंसलिंग की डिटेल्स आपको बता रहा हूं, या मैं हो सकता है आपको कुछ और गाइडेंस अगर हमें लगती है तो आपको बता रहे होंगे, ठीक है बेटा, थैंक यू सो मच।